नमस्कार मित्रों, Adarsh dairy farm के एक नए वीडियो में आपका स्वागत है। पिछले वीडियो में मैंने आपसे बताया था कि कैसे फ़ीड कास्ट को कम किया जाए, क्योंकि महँगाई बहुत चरम सीमा पे चलती जा रही है। और ऐसे महँगाई रहेगी तो बड़े बड़े फार्म जो हैं, वो बंद हो जाएँगे और किसानों के पास सिर्फ़ गोबर के सिवा कुछ बचने वाला नहीं है। किसान इतना मेहनत करता है, मेहनत से उत्पादन करता है दूध का, और उसका सही रेट मिलता ही नहीं है उनको। और उसे चारा से लेके, फ़ीड से लेके हर एक चीज़ खरीदना होता है। और एक किसान का दर्द जो है, एक किसान ही समझ सकता है। मैंने डेयरी फ़ार्मिंग की है और हमें पता है कैसे डेयरी फार्म को मैनेज किया जाता है, कैसे फ़ीड को इकट्ठा किया जाता है, कैसे चारे को लाया जाता है और कैसे चारे को मतलब एक ज़मीन से लेके जब हम गेहूँ को बोते हैं तैयार करते हैं, काटते हैं और उसको दबाते हैं, उसका कास्ट अगर जोड़ा जाए तो किसान के पास कितना फ़ायदा होता है, वो किसान ही समझ सकता है। उसी तरह से हम जब डेयरी फ़ार्मिंग करते हैं तो उसको ए टू जेड खर्च को हमें जोड़ना होता है, क्योंकि उसी से जो है कि किसान अपने डेयरी फार्म को मैनेज करता है, उसी से दो पैसा बचाता है तो उसके बच्चे पढ़ते हैं, उसी डेयरी फार्म से दो पैसे बचते हैं तो उसके घर की रोजी रोटी चलती है। और वो दिन रात सुबह से लेकर शाम तक, अगर रात में भी जगना पड़े बारह बजे रात को भी, तो किसान उठता है और उठ के जाता है और अपने फार्म में जो भी काम होता है उसको करता है। बहुत से डेयरी फार्मर चार बजे उठ जाते हैं और उठ के अपने डेयरी फार्म में सफ़ाई हुआ, मिल्किंग हुआ, फीडिंग हुआ, आ, और भी सारे काम हैं उनको वो करते हैं। वो ठंड को ठंड नहीं समझते हैं, गर्मी को गर्मी नहीं समझते हैं और मेहनत से जो है कि दो पैसे के लालच में परिश्रम करते हैं और उनको अगर वो बचे नहीं तो फिर उनका डेयरी फ़ार्मिंग बेकार है। तो मैंने जोड़ा, आजकल कोई भी फ़ीड कंपनी का जो फ़ीड आ रहा है वो बत्तीस रुपये चौंतीस रुपये के जी से बढ़िया फ़ीड कम में नहीं मिल रहा है। तो हमने सोचा कुछ ऐसी चीज़ों को कलेक्ट किया जाए जिससे कि।
कुछ ऐसे चीज़ों को कलेक्ट किया जाए जिससे कि फ़ीड के कास्ट को कम किया जा सके। तो मैंने आज रात में बैठा और बैठ के यही सोच रहा था कि क्या, कैसे, कौन सा चीज़ बैलेंस फ़ीड को बनाने के लिए, बैलेंस करने के लिए कौन सा आइटम ऐसा मिलाया जाए जिससे कि फ़ीड कास्ट कम हो जाए। और जो हम पिछले कई बार से मैं बताते आ रहा हूँ कि अगर हम मिक्स फ़ीड खिलाते हैं मतलब बहुत सारे फ़ीड को मिक्स कर देते हैं तो हमारे कास्ट कम हो जाते हैं। उसमें मैंने दो, चार, छः, सात आइटम लिए हैं और बाद में दो आइटम और बढ़ाएँगे तो नौ आइटम हो जाएँगे। तो फर्स्ट क्या है, मैंने सौ के जी, एक सौ पाँच के जी फ़ीड बनाने का फार्मूला बनाया था। एक सौ पाँच क्या, वो एक सौ सात के जी हो जाएगा। तो फ़िलहाल जो लास्ट में मिनरल और नमक इसको हम अभी जोड़ नहीं रहे हैं। तो मैंने ऐसे एक फार्मूला तैयार किया, उसमें 105 के जी का मैंने मिक्सचर तैयार करने के लिए प्लानिंग किया। उसमें मैंने सात आइटम लिए हैं। फर्स्ट है चना चूरी, रहर की चुनी, मक्का और चावल जो होता है, मोटा वाला चावल जो होता है, वो हमें सत्रह अठारह रुपये मिल जाते हैं, तो वो भी लेंगे। और कोई फ़ीड लेते हैं, जैसे किसान का फ़ीड हुआ, शीतल का फ़ीड हुआ, मतलब बढ़िया कंपनी का फ़ीड लेंगे। और उसके बाद एक जो हम अपने डेयरी फार्म पे यूज कर रहे हैं शीतल का मिल्क मोर, उसको भी लेंगे और चोकर लेंगे, क्योंकि चोकर बहुत ही इम्पोर्टेंट है। चोकर में फाइबर होता है और जिससे जानवरों का लीवर और पाचन क्रिया, जिससे पाचन क्रिया सही होती है। तो अब उसको मैं अगर जो भी डेयरी फार्म हमारे वीडियो, डेयरी फार्मर हमारे वीडियो को देख रहे होंगे, एक कॉपी और पेन ले लेंगे। अगर वो भी प्रयोग करना चाहते हैं तो उसको फीड को बना के अपने फार्म पे यूज कर सकते हैं। दोस्तों, मैंने पहले चना चूनी जो होती है, चना की चूनी, फ्रेश चना चूनी लेंगे पाँच के जी, और उसके बाद लेंगे रहर की चुनी, वो दस के जी ले लेंगे। चना की चुनी पाँच के जी किस इसलिए मैंने कहा कि चना की चुनी थोड़ा महँगी है इस समय, और रहर की चुनी चना की चुनी की अपेक्षा सस्ती है, तो उसको दस के जी कर देते हैं। मक्का ले लेते हैं पच्चीस के जी, क्योंकि मक्का चौबीस पच्चीस रुपये किलो मिल जा रहे हैं हमें आसानी से। और इसमें जो मोटा वाला चावल होता है उसको हम लोग पंद्रह के जी ले लेंगे।
चावल बहुत अच्छे से पच जाता है और इसमें दूध भी जानवर न्यूट्रिशियन अच्छे होते हैं तो दूध अच्छी हमारी गाय जो है दूध अच्छी निकालती है। तो चावल, मोटा वाला चावल पंद्रह के जी ले लेंगे, पिसवा देंगे इसको। उसके बाद किसान या फिर शीतल या फिर जो भी आपके पास उपलब्ध है अच्छा फीड, उसको ट्वेंटी फाइव के जी ले लेंगे, पच्चीस किलो। और शीतल का मिल्क मोर हमने पंद्रह के जी लिया है, चोकर दस किलो ऐड किए हैं। इसके बाद इतने हंड्रेड के जी फ़ीड में एक किलो हमने मिनरल मिक्सचर, कोई भी बेस्टमिन ले लीजिए या फिर खुराक मिनरल आता है वो ले सकते हैं, एग्रीमिन चिलेटेड को ले सकते हैं। और बहुत सारी कंपनियां हैं जिसकी आप किसी एक कंपनी का बढ़िया वाला मिनरल मिक्सचर ले सकते हैं और उसमें एक के जी नमक मिला दीजिए और सारे फीड को मिक्स कर लीजिए। बारीकी से मिक्स करेंगे ताकि पूर्ण रूप से पूरा फीड जो है मिक्स हो जाए, कहीं ऐसा ना हो कि कहीं हाँ कोई फीड ठीक से मिले नहीं। और इसको हम जो है, अगर मैं रेट की बात करता हूँ तो ये सब तैयार करने के बाद ये हमें पच्चीस रुपये अस्सी पैसे प्रति केजी के हिसाब से ये फीड पड़ रहा है। एक चार्ट बनाए हैं, चार्ट भी हम वीडियो में प्रयास करेंगे कि ऐड कर दें कि कौन सा आइटम किस रेट में है और मिलाने के बाद हमें किस रेट में पड़ रहा है। तो इस तरह से हम फीडिंग कास्ट को कम कर सकते हैं और इसमें जो है कि जितने भी न्यूट चाहिए पोषक तत्व वो हमें हमारे जानवरों को आसानी से मिल जाएंगे। क्योंकि तीन चीज़ बहुत ही मस्ट होती है जानवरों के लिए, एक फाइबर हुआ, प्रोटीन हुआ और एनर्जी। फाइबर, प्रोटीन और एनर्जी, ये तीनों चीज़ों का तीनों चीज़ें जो होती हैं वो जानवरों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं। तो इस तरह से हम एक फीड फार्मूला जो मैं अपने डेयरी फार्म पे अभी यूज कर रहा हूँ, आप भी चाहें तो उसको यूज कर सकते हैं बना के। और देखिए दूध हमारे डेयरी फार्म का तो दूध घटा नहीं है। और ये फीड तैयार करने के बाद मैंने आधा आधा के जी सभी जानवरों का फीड कम कर दिया। उसके बाद भी हमारे जानवर उतने ही दूध दे रहे हैं जो कि पहले ज़्यादा कास्ट वाले फीड खा के दूध देते थे।
अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। कमेंट के माध्यम से आप अपने मार्गदर्शन हमें दे सकते हैं कि कोई और विधि है अगर फ़ीड कास्ट को कम करने के लिए, क्योंकि जनरल किसानों का रेट, जो गाय के दूध का रेट है, पैंतीस से चालीस रुपये प्रति केजी के हिसाब से बिक रहे हैं और हम पैंतीस रुपये का अगर फीड ही खिला देंगे तो हमें बचत कुछ होने वाली नहीं है। तो सारी चीज़ों को देख कर हमें चलना है और आपका सुझाव का स्वागत है। आप अपने सुझाव कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा, क्योंकि मैंने पहले बताया कि ज्ञान कभी किसी का पूर्ण नहीं होता है और हम तो अभी नए आए हैं डेयरी फार्म में, डेयरी फार्मिंग में अभी पिछले तीन साल से कर रहे हैं, लेकिन जो तीसों साल से चालीसों साल से कर रहे हैं उनका अनुभव कहीं ना कहीं हमसे ज़्यादा है। तो ऐसे बड़े आदरणीयों से हमारा रिक्वेस्ट है कि अपनी सलाह ज़रूर दें, ताकि जितने भी दर्शक हैं उनको आपकी जानकारी पहुंचाई जाए। शेष नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। नमस्कार।